Adhiraj classes की तरफ से सभी को नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएँ।
Hello friends, welcome to the Adhiraj classes. Adhiraj classes के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आप सभी के साथ में जुहान, और अभी जो हम आज टॉपिक डिस्कशन करने वाले हैं वो हमारा कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन का सेकंड पार्ट है ये। अगर अभी तक आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो प्लीज़ पार्ट वन देखिए, जिसके अंदर हमने सीबीई है क्या, इसके मेजर कंपोनेंट्स क्या हैं, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, उन सभी पे हमने डिस्कशन किया था। तो आज जो हम जानेंगे इसके बारे में कि भाई एनईपी 2020 के कॉन्टेक्स्ट में इसकी क्या-क्या सिफारिशें हैं, क्या-क्या चेंजेस की ये बात करता है, जो कि हमारी NEP 2020 competency based education को लेकर करती है। चलिए फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं इसके बारे में। <clears throat> Recommendations of NEP 2020 shift in the focus of assessment, मूल्यांकन के फोकस में बदलाव, कि अभी तक जो हम मूल्यांकन करते आ रहे थे, मेजर जो चेंजेस हैं यहाँ पर कि भाई इसके मूल्यांकन के फोकस में बदलाव करना है। आपको जो मूल्यांकन करना है वो मूल्यांकन होना चाहिए कि बच्चों का पॉजिटिव मूल्यांकन होना चाहिए, जिससे के अंदर बच्चों के अंदर सीखने के लिए नई जोश को आप भर पाएं, सीखने की नई टेक्निक्स जो है आप बच्चों के साथ में यूज कर पाएं, एक नहीं तो कई ज़्यादा यूज कर पाएं, और जो असेसमेंट हो बच्चों को होलिस्टिक डेवलपमेंट को देखते हुए उनका असेसमेंट किया जाए। जो भी आपने क्राइटेरिया डिसाइड किया कि क्या उस क्राइटेरिया पे बच्चे खरे उतर पा रहे हैं, वो नहीं है तो बच्चे के अंदर और क्या क्वालिटी आप डेवलप कर पा रहे हैं। Assessment to be use for optimising teaching learning process, शिक्षण सीखने की प्रक्रिया को अनुकूलित करने के लिए मूल्यांकन का उपयोग किया जाना है। बेसिकली अनुकूलित करने के लिए जो असेसमेंट है वो ऐसा ना हो जिससे बच्चों के अंदर कुछ नेगेटिविटी आए। बच्चों के अंदर नेगेटिविटी नहीं आनी चाहिए। बच्चों का कैसी मूल्यांकन होना चाहिए, पॉजिटिविटी आनी चाहिए, जिससे बच्चों को सीखने के लिए और ज़्यादा प्रेरणा मिले। <clears throat> और जो ये असेसमेंट हो ये हमारे टीचिंग लर्निंग प्रोसेस को और ज़्यादा इन्हेंस करे, उसके अनुकूल हो, उसके प्रतिकूल ना हो। Mathematics and mathematical thinking, data science, artificial intelligence, machine learning to be use. गणित और गणितीय सोच, data science, artificial intelligence, machine learning का उपयोग किया जाना है। भाई यहाँ पर बात की जा रही है, यहाँ पर बच्चों के अंदर आपको critical and creative thinking develop करनी है। बच्चों को निपुण भारत के अकॉर्डिंग आपको प्रिपेयर करना है। बच्चों की F L N, foundation literacy numeracy जो भी यहाँ पर एन ई पी 2020 ने प्रिपेयर करके आपको दी है, जो बताया कि भाई इस लेवल तक बच्चों को ये चीज़ें आनी चाहिए, इनकी बात की जा रही है। अगर निपुण और एफ एल एन के अभी तक आपने क्लास नहीं ली है तो विवान सर उसकी ऑलरेडी क्लास ले चुके हैं, वो आप जाकर प्लीज़ देखिए। Learning outcome based examination, basically हम जब भी कुछ टीचिंग लर्निंग प्रोसेस अपना करते हैं उसके हम कुछ लर्निंग आउटकम्स प्रिपेयर करते हैं। अब लर्निंग आउटकम्स हमारे कुछ कई बार अचीव हो पाते हैं और कई बार अचीव नहीं हो पाते हैं। तो यहाँ पर बात की जा रही है भाई लर्निंग आउटकम बेस्ड एग्जामिनेशन, भाई जो, जो भी हमने लर्निंग आउटकम, जो भी हमने उद्देश्य प्रिपेयर किए हैं, जो भी हमारे अचीव हो पाए हैं, उनके बेसिस पर ही हमारा एग्जामिनेशन होना चाहिए। और सीबीई पर ध्यान केंद्रित करने के लिए शिक्षक प्रशिक्षण, teacher training to focus on CBE, teachers की ट्रेनिंग भी होनी चाहिए, सीबीई की एक निरंतर अंतराल के साथ में टीचरों की ट्रेनिंग भी होनी चाहिए। The goal is to move away from rote learning towards learning how to learn. लक्ष्य यह है कि रट्टा मारने वाली शिक्षा से हटकर यह सीखना है कि कैसे सीखना है। मैंने पहले ही बताया, बच्चों के अंदर हाउ वाला, आप जब आप क्वेश्चन वाला क्वेश्चन थिंकिंग, आप क्रिटिकल थिंकिंग डेवलप कर देंगे तो बच्चे अपने आप ही चीज़ों को एक इंक्वायरी बेस्ड लर्निंग आपको यहाँ पर डेवलप करनी है, ठीक है, क्वेश्चन बेस्ड लर्निंग आपको यहाँ पर डेवलप करनी है।
Flexibility in selecting subjects, focus on proficiency in languages, scientific temper, creativity and innovation, art and aesthetics, health and nutrition, fitness, wellness, ethical and moral reasoning, gender sensitivity, citizenship skill, resource conservation, current affairs and knowledge of critical issue. अब यहाँ पर जो बात की जा रही है फ्लेक्सिबल सब्जेक्ट, बच्चों के विषय में चयन में लचीलापन होना चाहिए, भाषाओं में प्रवीणता, वैज्ञानिक सोच, रचनात्मक और नवाचार, इन सब के लिए बच्चों को पूरा फ्रीडम होना चाहिए। आगे मैं भी दो स्लाइड्स आपको दिखाऊँगा जिनसे आपको और क्लियर हो जाएँगी चीजें। नैतिक और नैतिक तर्क, लिंग संवेदनशीलता, जेंडर सेंसिटिविटी बच्चों के साथ होनी चाहिए, नागरिकता कौशल बच्चों को सिखाना चाहिए, संसाधन संरक्षण, जो भी हमारे जो बेसिक संसाधन है उनको आपको संरक्षण बच्चों को सिखाना चाहिए, करंट अफेयर, जो भी उनके सराउंडिंग चीजें चल रही हैं, जो भी मुद्दे हैं उन पर भी बच्चों को नॉलेज होनी चाहिए। अब यहाँ पर ये देखिए, पहली स्लाइड आप देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा है I expect you all to be independent. Teacher जो हैं ये कह रहे हैं कि भाई आप सभी को स्वतंत्रता पूर्वक इनोवेटिव एंड क्रिटिकल थिंकर्स, आप इनोवेशन करने के लिए बिल्कुल फ्री हैं। वो will do exactly as I say, लेकिन करना आपको वैसे ही है जैसा कि मैं कह रहा हूं। आप फ्री हैं, लेकिन ये कैसा फ्रीडम है, बच्चों को फ्रीडम आपको नहीं देना है, ठीक है। इसमें यह भी कहा जा रहा है कि अभी आप इंडिपेंडेंट हैं, इनोवेटिव कुछ भी करने के लिए, क्रिटिकल थिंकिंग करने के लिए, लेकिन, लेकिन करना कैसा है जैसे मैं कहूंगा। तो आपको ये नहीं करना है, आपको एज ए फैसिलिटेटर वर्क करना है यहां पर क्लास के साथ में। और नेक्स्ट स्लाइड देखिए, यहाँ देखिए, all you have done is chisel all day, do something useful like helping your brother drag those rocks up the. यहाँ देखिए इसका छोटा भाई है जो कि पत्थरों को ऊपर खींच रहा है और इनकी मदर है कह रही है तुमने पूरे दिन बस छैनी हथौड़ा लेकर क्या किया, ये गोला गोला बना दिया, लेकिन चलो इसको काम को छोड़ो और जाकर अपने भाई की हेल्प करो। जबकि इस बच्चे ने कुछ नया, लेकिन आपको क्या करना है, जो भी नया चीजें हो रही हैं उसको एक्सेप्ट करने के भी आपके अंदर एक क्वालिटी होनी चाहिए। बच्चा जो नया इनोवेशन कर रहा है उसको आपको एक्सेप्ट करना आना चाहिए और बच्चे की उन चीज़ों को सब आपको अप्रिशिएट जरूर करना है। अप्रिशिएट करेंगे तो यहाँ पर पॉजिटिव इन्फोर्समेंट काम कर रहा है, बच्चे के लिए धनात्मक बल काम कर रहा है, ऋणात्मक बल काम नहीं कर रहा है। चलिए आगे जानते हैं। Classroom transactions will shift towards competency based learning using art integrated, sports integrated and storytelling based pedagogies. कला एकीकृत, खेल एकीकृत और कहानी कहने पर आधारित शिक्षा शास्त्र का उपयोग करके कक्षा के लेन देन योग्यता आधारित शिक्षा की ओर बढ़ेंगे। भाई जो कॉम्पिटेंसी बेस्ड लर्निंग है वो आर्ट इंटीग्रेशन की बात कर रहा है, स्पोर्ट्स इंटीग्रेशन की बात कर रहा है, स्टोरी टेलिंग बेस्ड पेडागोजीज की बात कर रहा है कि बच्चों को आपको खेल विधि के द्वारा समझाना है, आर्ट विधि आपको यूज करनी है, इन सब चीजों को आपको इंटीग्रेट करना है। Less emphasis on input and great emphasis on output. Input बच्चे के दिमाग में घुसाने के लिए इनपुट के ऊपर ज्यादा एम्फेसिस नहीं करना है, ठीक है, लेकिन उन कम इनपुट देकर भी, कम इनपुट देकर भी आपको ज्यादा से ज्यादा आपको आउटपुट और भी पोटेंशियल आउटपुट आप कैसे निकाल पाएंगे, डिजायर लर्निंग आउटकम, जो भी आपने लर्निंग आउटकम्स आपने प्रिपेयर किए उसके लिए आपको टीचिंग स्ट्रेटेजीज ऐसी प्लान करनी है कि जिनसे बच्चे के साथ में आप ज्यादा से ज्यादा उसकी जो उसका मैक्सिमम आउटपुट है उसकी क्षमताओं को आप बाहर निकाल सकें।
Formative and adaptive assessments as of and for learning will be aligned with the learning outcomes. Capabilities and disposition for each subject in a given class. सभी विषयों के साथ में जो भी हमने अपने सब्जेक्ट के लर्निंग आउटकम्स बनाए हैं, जितना भी हम असेसमेंट करते हैं, वो असेसमेंट उनके साथ में अलाइन होना चाहिए। बेसिकली जब मैंने पहले बात की कि जो असेसमेंट हो वो ऐसा हो जो आपने लर्निंग आउटकम्स अचीव किए हैं उनके बेसिस पर हो कि बच्चे ने क्या सीखा, कैसे सीखा, कितना सीखा, सीखने का आकलन, सीखने के लिए आकलन जो भी हम करेंगे वो सारा का सारा हम अपने लर्निंग आउटकम्स के बेसिस पर करेंगे। Examination to test achievement of learning outcome through assessment of core concept of knowledge. जो भी आपको असेसमेंट करना है वो जो नॉलेज का कोर कंसेप्ट है उनके बेसिस पर होना चाहिए। Relevant higher order skills, HOTS question जो होते हैं, हायर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स जो होती हैं हमारी हॉट्स, ये भी कई बार एग्जाम्स में आ जाता है, तो इसके ऊपर होना चाहिए। Application of knowledge in real life situation, जो भी एप्लीकेशन है नॉलेज का जो इम्प्लीकेशन किया जा रहा है वो रियल लाइफ सिचुएशन पर होना चाहिए। Meeting the skills requirement of the twenty first century, जो कि वर्तमान समय की जो रिक्वायरमेंट है उसके आधार पर बच्चों के अंदर वो सारे स्किल्स डेवलप होनी चाहिए। ज्ञान की मुख्य अवधारणाओं, प्रासंगिक उच्च क्रम कौशल, वास्तविक जीवन स्थितियों में ज्ञान के अनुप्रयोग और 21वीं सदी की कौशल आवश्यकता को पूरा करने के माध्यम से सीखने के परिणामों की उपलब्धि का परीक्षण करने के लिए परीक्षा की जानी चाहिए। जो भी आप असेसमेंट करें वो ऐसा होना चाहिए जिससे बच्चे वाकई में क्या सीखा उन्होंने और उनसे क्या-क्या इंप्रूवमेंट उनके अंदर आएगा। Curriculum and text book for competency based education, योग्यता आधारित शिक्षा के लिए पाठ्यचर्या और पाठ्य पुस्तकें हमारी कैसी होनी चाहिए। Text books to facilitate discussion, analysis and application, चर्चा, विश्लेषण और आवेदन की सुविधा के लिए पाठ्य पुस्तकें होनी चाहिए। ऐसी पुस्तकें होनी चाहिए जो कि फैसिलिटेट करें डिस्कशन को, एनालिसिस को और एप्लीकेशन बेस्ड लर्निंग को। Practice based internship with local vocational expert, स्थानीय व्यावसायिक विशेषज्ञों के साथ अभ्यास आधारित इंटर्नशिप। जैसे गांधी जी ने कहा था हमारी बुनियादी तालीम, उसी के ऊपर कुछ चीज़ें यहाँ पर लेकर भी आएंगे जो एनईपी 2020 के अंदर। Focus on developing moral ethics values, नैतिक, नैतिक मूल्यों के विकास पर ध्यान दें, क्योंकि आजकल बच्चों के अंदर मोरल एजुकेशन की काफ़ी कमी हो रही है, इसलिए नैतिक मूल्यों के विकास पर यहाँ पर ध्यान देने की बात की जा रही है। Basic training on disaster response, first aid, health, nutrition, hygiene, आपदा प्रतिक्रिया, प्राथमिक चिकित्सा, स्वास्थ्य, पोषण, स्वच्छता पर बुनियादी प्रशिक्षण बच्चों का होना चाहिए। High quality bilingual home language and English teaching learning material, उच्च गुणवत्ता वाली द्विभाषा, घरेलू भाषा और अंग्रेजी शिक्षण शिक्षण सामग्री होनी चाहिए। Way forward for competency based education, योग्यता शिक्षा के लिए आगे का रास्ता क्या है भाई, कॉम्पिटेंसी बेस्ड एजुकेशन को किस तरीके से प्रॉपर इंप्लीमेंट किया जाना है, ये कैसे प्रिपेयर करना है, इसको कैसे इंप्लीमेंट करना है। सबसे पहले हमारा development of parameters and rubrics for assessment, assessment के पैरामीटर्स क्या होंगे और रूब्रिक्स के थ्रू इसका असेसमेंट किया जाना है। मूल्यांकन के लिए पैरामीटर्स और रूब्रिक्स का विकास किया जाना है। Assessment to be based on achievement of competencies and learning outcomes, assessment जो किया जाना है, जैसे मैंने पहले भी बताया कि दक्षताओं और सीखने के परिणामों की उपलब्धि के आधार पर जो भी लर्निंग आउटकम्स अचीव हुए हैं उनके बेसिस पर यहाँ पर बच्चे का असेसमेंट किया जाना है। Curriculum, syllabus and teaching material be presented in an integrated manner, पाठ्यचर्या, पाठ्यक्रम और शिक्षण सामग्री को एक एकीकृत तरीके से प्रस्तुत किया जाना है। अभी सभी चीजें एक दूसरे से कोरिलेटेड हो, इंटरडिसिप्लिनरी या मल्टीडिसिप्लिनरी अप्रोच की यहाँ पर बात की जा रही है।
Well plan teacher training to adopt pedagogy of CBE. CBE के प्रॉपर इंप्लीमेंटेशन के लिए, वेल प्लानिंग के लिए टीचर्स की ट्रेनिंग एक नियमित आधार पर, नियमित अंतराल पर की जानी है। तो एनईपी 2020 के कॉन्टेक्स्ट में इतना ही है कि जो हमारा सीबीई कहता है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो thank you so much guys for watching.